Hello friends, welcome back to my another video. दोस्त, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप ms Word से किसी भी पेज को कहीं से भी डिलीट करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से डिलीट कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम किसी भी पेज को ms Word से कैसे डिलीट करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पे जरूर लाइक करें अगर आपको पसंद आती है। अगर आपको पसंद नहीं आती हमारी वीडियो तो आप जरूर डिसलाइक कर सकते हैं और कमेंट में आप उसका रीजन भी बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे पहुंच गया हूँ ms Word में, और ms Word में पहुंचने के बाद आप देख सकते हैं टोटल पेजों की संख्या जो है वो 31 है। आप देख सकते हैं पेजों की संख्या जो है वो 31 है। और नीचे की तरफ मैं आता हूं तो देखिए बहुत सारे यहाँ पे पेज है। आप देख सकते हैं अभी मैं फिफ्थ नंबर पेज पे हूँ, अब मैं यहाँ पे चला गया हूँ सिक्स्थ नंबर पेज पे, अब सेवेंथ नंबर पे चला गया हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेजों की संख्या भी दिखा रहा है। साथ ही साथ अगर हम चाहते हैं कि ये जो सेवेंथ नंबर का पेज है ये डिलीट हो जाए, सेवेंथ नंबर का पेज डिलीट हो जाए, तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, व्यू वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे आप व्यू वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे जाने के बाद आपको जाना है नेविगेशन पैनल पे। आप देख सकते हैं नेविगेशन आपको पैनल यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे जाएंगे तो आपको पूरे यहाँ पे पेज देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप पेज पे जाएंगे तो पूरे यहाँ पे पेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं टोटल 31 पेज है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 31 पेज है। मान लीजिए आप जिस पेज को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको व्यू पे जाना है। व्यू पे जाने के बाद आपको वन पेज के ऑप्शन पे जाना है। आप देख सकते हैं फर्स्ट में आपको देखने को मिल रहा है वन पेज, इस पे आपको जाना है। जैसे आप इस पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद सिंपली आपको जिस पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं उस पे एक बार आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल प्लस जी। आपको क्या प्रेस करना है, कंट्रोल प्लस जी। इसके बाद आपको क्या करना है, फॉरवर्ड स्लैश का यूज करना है। आप देख सकते हैं फॉरवर्ड स्लैश का यूज करना है और यहाँ पे आपको लिखना है पेज। जैसे आप पेज लिखेंगे, आप देख लीजिए यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, गो टू का ऑप्शन आ रहा है और क्लोज का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है पहले गो टू पे। जैसे हम गो टू पे क्लिक करेंगे तो हमारा पेज यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। आप देख सकते हैं पेज जो वन है वो सेलेक्ट हो चुका है। आपको यहाँ भी देखने को मिल रहा है, यहाँ भी देखने को ये मिल रहा है, पूरा पेज ये सेलेक्ट हो चुका है। Then आपको क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, then यहाँ से आपको क्या करना है, डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे वो पेज डिलीट हो गया। और आप पेजों की संख्या अगर आप नीचे जाकर देखें तो पेजों की संख्या हो गई है 30। तो इस प्रकार आप आसानी से किसी भी पेज को डिलीट कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं दूसरे पेज को आपको डिलीट करके दिखाता हूँ। जैसे आप देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है बी टी, आप देखिए बी टी वन जीरो टू, इस पेज को मैं डिलीट करना चाहता हूँ। सिंपली इस पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं पेज नंबर ये 6 पे है और सेम प्रोसेस फिर से हम फॉलो करेंगे। कंट्रोल प्लस जी का यूज करेंगे, फिर से डायलॉग बॉक्स आएगा। फिर यहाँ से हमें क्या करना है, गो टू के ऑप्शन पे, क्योंकि यहाँ फॉरवर्ड स्लैश पेज लिखा हुआ है, यहाँ गो टू के ऑप्शन पे जाएंगे तो ये पेज सेलेक्ट हो चुका है और यहाँ क्लोज के ऑप्शन पे जाएंगे। क्लोज के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको सिंपली फिर से डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप देखना बी टी वन जीरो टू ये पेज जो है डिलीट हो जाएगा और पेजों की जो संख्या है पेज 30 थे, अब हो जाएंगे 29। तो देखिए मैं डिलीट ऑप्शन जो बटन है उस पर प्रेस करता हूँ तो ये डिलीट हो चुका है और आप देख सकते हैं पेजों की जो संख्या है 29 हो गया है। तो इस प्रकार से आप किसी भी पेज को कहीं से भी डिलीट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हुई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पे ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट में अपना सुझाव जरूर दें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक अपना बहुत ही ध्यान रखें।